हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं स्वस्थ और मस्ती होंगे। मैं नीरज शर्मा आज एक और शानदार, जबरदस्त और जिंदाबाद चैप्टर प्रोबेबिलिटी लेकर के आ गया हूं आप लोगों के लिए। मगर आज की बात तो सुनो, बात यह है कि बच्चों इंतजार करके जो लोग बैठते हैं ना, उनको सिर्फ उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले लोग छोड़ देते हैं। तो ये आप पर डिपेंड करता है कि आप इंतजार करने वालों की कतार में हो या कोशिश करने वालों की में, क्योंकि अगर कोशिश करोगे तो जितना ले सकते हो उतना ले पाओगे, लेकिन अगर इंतजार करके बैठे हो ना तो जो कोशिश करने वालों ने छोड़ दिया है वो बचा खुचा तुम्हें मिलने वाला है। ठीक है, तो बच्चों हमेशा कोशिश करने वालों में रहो। ठीक है, चलो हमारा आज का चैप्टर है प्रोबेबिलिटी। ठीक है, आप लोगों ने पढ़ा है इस चैप्टर को, आप लोग सेवंथ, एट्थ, नाइन्थ और टेंथ में भी अभी आपको पढ़ने को मिलेगा। ठीक है, बहुत इजी चैप्टर होता है, बहुत आसान चैप्टर है, कोई अलग नई बात इसमें होती नहीं है। ठीक है, प्रोबेबिलिटी जैसा आपने नाइन्थ में पढ़ा होगा, उससे पहले एट्थ में सेवंथ में भी इंट्रोडक्शन तो आ ही जाता है हल्का फुल्का सा, यहां पर भी वही है। ठीक है, बहुत इजी इजी कुछ टर्म्स होती हैं, वो टर्म्स आपको याद रखनी है। उसके अलावा बहुत इजी फॉर्मुलाज होते हैं, एक फॉर्मूला है, फॉर्मुलाज में नहीं, एक फॉर्मूला होता है, पता है आपको, favourable outcome upon total outcome. खैर उससे पहले प्रोबेबिलिटी वर्ड का मतलब समझ लेते हैं कि प्रोबेबिलिटी वर्ड का मतलब आखिर है क्या। ठीक है, थोड़ा इंट्रोडक्शन में अगर मैं बात करूं तो देखो आपको यहां पर मैं कुछ वर्ड्स बता रहा हूं, जैसे द वर्ड इज प्रोबेबली, एक तो ये वर्ड है, मोस्ट प्रोबेबली स्ट्रॉन्ग बता रहा है, क्वाइट श्योर, चांसेस एटसेट्रा। तो बच्चों ये जो वर्ड आपने यहां देखे हैं ना, probably, most probably, quite sure, chances, ये आप कब यूज करते हो जनरली? जब भी आपके दिमाग में कोई वर्क आता है, कोई काम आ रहा है, उसके करने का, होने का, नहीं होने का, यही सारी बातों में चांसेस होते हैं। जैसे लेट्स सपोज मैं एक टेंथ क्लास का स्टूडेंट हूं, ठीक है, यार मैंने मेहनत तो करी है, अगर पर मैं पास होऊंगा कि नहीं होऊंगा, और अच्छा पास तो हो जाऊंगा, क्या पता नहीं क्या मैं फर्स्ट डिवीजन होऊंगा, मुझे सिक्सटी परसेंट आएगा कि नहीं आएगा। फिर एक आपका दोस्त रहेगा, वो कहेगा यार मैंने इतनी पढ़ाई करी है तो मतलब चांस है कि मैं आ सकता हूं, है क्या बोलेगा यार कुछ तो इतना, मतलब इतना परसेंट, फिफ्टी परसेंट चांस है यार कि मेरा इतना परसेंटेज आ जाएगा, कहता है ना। तो देखो चांस, फिर प्रोबेबली यार हो सकता है, है ना, मतलब प्रोबेबली पॉसिबिलिटी है, हम कहते हैं ना, समझ रहे हो बात। तो प्रोबेबिलिटी जो है ना वो क्या बता रहा है, चांसेस को। और चांसेस किसके, किसी भी इवेंट का आप कह दो कि वो होगा नहीं होगा, होना या नहीं होना, है ना, वो अलग बात हो गई, होएगा नहीं होएगा, मगर प्रोबेबिलिटी जो है हम क्या क्या बता रहे हैं आगे मैं आपको इसमें बताता हूं। Words probably, most probably, quite sure, chances etcetera involve an element of uncertainty. क्या element of uncertainty? Probability is the mathematical measurement of uncertainty. तो प्रोबेबिलिटी को हमने क्या बोला है प्यारे बच्चों, अनसर्टेनिटी का मेजरमेंट। और probability is the branch of mathematics in which the degree of uncertainty और Certainty of occurrence of event is measured numerically, ठीक है। तो सर्टेनिटी का मतलब क्या होता है? निश्चितता, समझ रहे हो बात? तो कुल मिलाकर के बस ये बात हो रही है कि किसी भी इवेंट के आ, होना नहीं होना, सर्टेन है कि अनसर्टेन है, ये सारी बात हमारे को इसके अंदर करनी है, समझ गए? तो कुल मिला के आपको प्रोबेबिलिटी का मतलब बस इतना सा समझना है प्यारे बच्चों कि किसी भी इवेंट का होना नहीं होना, है ना, चांसेस, समझ रहे हो ना? आप इसको बिल्कुल अपनी जनरल उसमें समझो, जनरल भाषा में, जनरल लैंग्वेज में समझो। ये वर्ड्स आपकी बहुत हेल्प करेंगे समझने में। Probably, most probably, quite sure, chances, हम इन्हें कब यूज कर रहे होते हैं पता है ना आपको ये बात? बस यही है प्रोबेबिलिटी, और कुछ अलग से ऐसा लोड लेने की जरूरत नहीं है हमें कि क्या नया आ रहा है क्या नया नहीं आ रहा है, ठीक है। समझ में आ गई ना इतनी बात? चलो अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, इसमें कुछ टर्म्स वगैरह हैं उनको भी हम एक बार समझते हैं, ठीक है। देखो, some terms related to probability, कुछ टर्म्स होती हैं बच्चों यहां पर प्रोबेबिलिटी से रिलेटेड जो हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। बहुत स्लोली स्लोली सारी टर्म्स आपको मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। देखो सबसे पहले आता है रैंडम एक्सपेरिमेंट। क्या होता है random experiment? An experiment is called random if it has more than one possible outcomes, more than one possible outcome and it is not possible to tell the outcome in advance. इसका ये मतलब है बच्चों, रैंडम एक्सपेरिमेंट क्या है? जैसे आपने एक कॉइन है, टॉस किया, उछाला, अब उस पर हेड आएगा या टेल? देखो मोर देन वन आउटकम है ना, दो आउटकम आ रहे हैं। चलो एक डाइस को ले लो, डाइस को आप थ्रो करोगे, कितना आउटकम पॉसिबल है? वन टू सिक्स तक कुछ भी आ सकता है, तो सिक्स आउटकम है आपके पास, और आप ये प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि क्या आएगा। समझ में आ रही ना बात? आप कोई भविष्य वक्ता तो हो नहीं, फॉर्चून टेलर तो आप हो नहीं क्या बता दोगे कि ये आने वाला है, है? अगर ऐसा हो गया तो फिर तो इंसान ही नहीं रहे आप, तो भगवान बन गए, ठीक है भाई। तो कुल मिलाकर के अब आप रैंडम एक्सपेरिमेंट रैंडम एक्सपेरिमेंट को समझ गए। क्या कह रहा है? If it has more than one possible outcome, समझ गए? एक डाइस को आपने जैसे ही थ्रो किया उस पर वन टू सिक्स कुछ भी आ सकता है, तो छह आउटकम है, तो मोर देन वन आउटकम हो गए ना। समझ में आ रही मेरी बात? क्या हो गया? मोर देन वन आउटकम हो गया। क्लियर है? तो जब भी एक से ज्यादा आउटकम आ रहे हैं ना किसी भी एक इवेंट में, तो मतलब वो कैसा एक्सपेरिमेंट है? रैंडम एक्सपेरिमेंट है, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ जाएगा। और not possible to tell the outcome in advance, ठीक है। तो आपको ये हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कहना पड़ेगा कि भाई हम इसका नहीं बता सकते यार, सही बात है ना। डाइस को थ्रो करो या कॉइन को हेड और टेल, भले ही वहां पर दो आउटकम है हेड और टेल अगर हम कॉइन टॉस कर रहे हैं, लेकिन आप प्रेडिक्ट तो नहीं कर सकते। आपने कहा हेड तो हेड ही आ जाए हर बार, ऐसा कोई जरूरी नहीं है एक बार दो बार आ जाएगा, हर बार तो नहीं आ सकता, ठीक है। चलो, तो मेरे ख्याल से आपको रैंडम एक्सपेरिमेंट समझ में आ गया होगा। एक और वर्ड है सैंपल स्पेस।
इसका मतलब समझो बच्चों क्या है, the collection of all possible outcomes. देखो क्या कह रहा है, the collection of all possible outcomes of an experiment is called sample space. All possible outcomes का जो कलेक्शन है, जैसे मैंने बोला ना डाइस को थ्रो किया तो वन भी आ सकता है, टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, फोर आ सकता है, फाइव आ सकता है, सिक्स आ सकता है। क्या सेवन आ सकता है? नहीं आ सकता। एक डाइस की बात कर रहा हूं। तो the collection of all possible outcomes, जितने भी आउटकम्स पॉसिबल है ना, उन सब का कलेक्शन जो है वो क्या कहलाता है? Sample space. क्लियर हुई बात? तो मेरे ख्याल से आपको रैंडम एक्सपेरिमेंट जिसका मोर देन वन आउटकम होने चाहिए, ऐसा एक्सपेरिमेंट जिसमें मोर देन वन आउटकम है ना, more than one possible outcome, ठीक है। और sample space collection of all possible outcomes for an experiment, है ना। किसी भी एक्सपेरिमेंट में जितने भी ऑल पॉसिबल आउटकम्स आ रहे हैं उनका कलेक्शन ही क्या है? Sample space. अच्छा, occurrence of an event, event का होना क्या है वो भी समझ लो। When the outcome of a random experiment satisfy the condition mentioned in the event, then we say that event has occurred. तो इवेंट हुआ है। और अच्छे से मैंने एक एग्जांपल भी यहां पर दिया हुआ है जिससे मैं आपको और अच्छे से समझा पाऊंगा। देखो, if the die comes up, नहीं, फॉर फॉर एग्जांपल से, in the experiment of throwing a die an event E, अब इवेंट को हमने ना बच्चों ई से डिनोट कर दिया, इवेंट को हमने ई से डिनोट कर दिया, आप कंफ्यूज मत होना, मैंने यहां मेंशन किया है ये चीज, ठीक है। Event E may be taken as getting an even number. जैसे हमने मान लो एक डाई को थ्रो किया, ठीक है, हम क्या चाह रहे हैं कि एक इवन नंबर, ठीक है, एक इवन नंबर उस डाई पर आना चाहिए, ये हमने माना, ठीक है, हम चाहते हैं कि ये मिले हमें। तो number, if the die comes up with any of the numbers two, four और सिक्स, जैसे समझो बात को, हमने चाहा कि डाई को हमने जैसे थ्रो किया और हम चाहते हैं कि एक क्या आना चाहिए, इवन नंबर आना चाहिए। अब डाई वन टू थ्री होता है, वन टू सिक्स तक होता है, उसमें इवन नंबर्स क्या क्या हो सकते हैं, या तो टू होगा, या तो फोर होगा, या तो सिक्स होगा, ये तीन ही होंगे, इनके अलावा और कोई इवन नंबर तो नहीं होता है। तो अगर, अगर बच्चों हमने ये बोला है कि इवन नंबर ही आना चाहिए और अगर टू, फोर और सिक्स आ गया, then we say that event E has occurred, तो इवेंट ई हो गया, इवेंट ई हो गया। और अगर आगे बात पढ़ो, otherwise if the die comes up one, three और फाइव, और अगर टू, फोर, सिक्स को छोड़ के वन, थ्री, फाइव में से कुछ भी आया, तो इसका मतलब we say that event E is has not occurred, तो इवेंट ई नहीं हुआ। समझ में आई बात आपको? हमने ये बोला कि एक डाइस है हमारे पास, हमने उसे जैसे ही थ्रो किया, हम ये चाहते हैं कि रिजल्ट क्या आए, एक इवन नंबर आए। तो हमारा इवेंट कब होगा, कब अकर्ड होगा, अकरेंस ऑफ एन इवेंट कब होगा, जब हमें इवन नंबर मिले। अब जैसे हमने डाई को थ्रो किया, डाइस को जैसे थ्रो करोगे आप, तो आपके पास क्या आउटकम पॉसिबल है, वन टू सिक्स ही पॉसिबल है, पर हमारा आउटकम, फेवरेबल आउटकम यहां क्या है?
इवन नंबर। तो टू, फोर, सिक्स ये तीन ही इवन है, इनके अलावा वन, थ्री, फाइव जो है वो तो ओड है। तो हमारा इवेंट तो केवल तभी आएगा जैसे हमने थ्रो किया। अब अगर टू, फोर, सिक्स में से कुछ आ गया तो हम कहेंगे हमारा इवेंट सक्सेसफुल, लेकिन अगर नहीं आया और वन, थ्री और फाइव में से कुछ आता है तो हम कहेंगे हमारा इवेंट अकर्ड नहीं हुआ, है ना, फेल हो गया, ऐसा कह सकते हैं। तो यहां यही इसने लिखा हुआ है, we say that event E has not occurred, event E तो हुआ ही नहीं। समझ में आ गई बच्चों? अच्छा, मैंने अभी अभी एक टर्म यूज करी, अगर आपको पता हो तो फेवरेबल आउटकम्स, जो मुझे चाहिए, बस ये समझ लो। फेवरेबल आउटकम का मतलब क्या हो गया, जो मुझे चाहिए, या जो क्वेश्चन बोले कि भाई प्रोबेबिलिटी चाहिए इस इस चीज की, तो वो फेवरेबल आउटकम्स होंगे। देखो, the outcomes which ensure the occurrence of an event are called favourable outcomes. देखो अभी अभी मैंने एक बात बोली थी, मैंने यहां बताया था अकरेंस ऑफ एन इवेंट में, मैंने ये बताया था प्यारे बच्चों कि हमारे पास क्या इवेंट मांग रहा है कि भाई इवन नंबर ही आना चाहिए। क्या आना चाहिए? इवन नंबर ही। तो टू, थ्री और सिक्स, ये तीनों आउटकम जो थे ये हमारे फेवरेबल आउटकम थे। समझ में आई बात? जो हमें चाहिए, इवन बोल दिया ना हमने, जितने भी इवन आउटकम्स होंगे वो हमारे फेवरेबल होंगे। फेवरेबल का मतलब जो हमें चाहिए, जिनसे इवेंट अकर्ड होगा। क्लियर हुई बात? तो यही कह रहा है, the outcomes which ensure the occurrence of an event are called favorable outcomes to that event. आ गई बात समझ में? क्लियर हो गई बात? तो ये दोनों एक दूसरे से कैसे जुड़े हुए हैं ये आपको पता लग गया। तो इवेंट के होने के लिए, इवेंट के सक्सेसफुल होने के लिए जो आउटकम्स पॉसिबल हैं उन्हीं को हम क्या कह रहे हैं, फेवरेबल आउटकम, है ना। मतलब जो इवेंट्स को कह सकते हो, जिन जिन आउटकम्स की रेस्पॉन्सिबिलिटी है इवेंट को होना के होना ही है, वो जो आउटकम्स है उन्हें फेवरेबल आउटकम कह रहे हैं। समझ में आ गई बात? जैसे हमारे पास डाई को जब हमने थ्रो किया था इवन नंबर के लिए, तो हमारे पास टू, फोर, सिक्स ये तीनों आउटकम कैसे आउटकम थे? फेवरेबल। समझ में आ गई बात? और टोटल आउटकम तो सिक्स हो सकते थे, वन टू सिक्स तक कितने आउटकम हो सकते थे? सिक्स। समझ में आ गई बात? तो वन टू सिक्स तक तो टोटल आउटकम माने जाएंगे, लेकिन उनमें से फेवरेबल, फेवरेबल का मतलब जो हमें चाहिए, याद रखना इन टर्म्स को, है ना। चलो, तो मेरे ख्याल से ये कंडीशंस ये सारे आपको समझ में आ गए होंगे क्या क्या होता है। क्लियर हो गई बात? आगे बढ़ सकते हैं ना। चलो, यहां पर प्रोबेबिलिटी के लिए एक फॉर्मूला है प्यारे बच्चों, for probability of an event. एक इवेंट की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, सुनो। तो probability of equally likely outcomes, probability of an event E. अब देखो इवेंट को हम यहां पर ई से डिनोट कर रहे हैं, ये मैं आपको बता चुका हूं। रिटर्न एज पी ई, है ना, written as P of E, ऐसा करके भी पढ़ सकते हो, इज डिफाइंड एज। तो ये पी ऑफ ई जो मैंने यहां लिखा हुआ है, इसको आप ऐसे रीड करोगे, probability of an event E, इसे कैसे रीड कर सकते हो आप? पी ऑफ ई जो है, चलो मैं यहां पर भी एक बार बता दूं आपको, अगर इसको ऐसे भी रीड कर सकते हो आप, प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी Of an event of probability of an event E. P of E को कैसे रीड कर सकते हो? Probability of an event E. तो ये हमारे पास है probability of an event E is equal to number of outcomes favourable to E. अभी अभी मैं बात करके आऊँ फेवरेबल के बारे में, यहां से देख सकते हैं आप लोग फेवरेबल के बारे में अभी अभी मैंने यहां से बात करी, तो वो फेवरेबल आउटकम से आपको ऊपर लेने, number of outcomes favourable to E, हमारे इवेंट ई को अकर्ड बनाने के लिए, है ना, इवेंट ई को सक्सेसफुल बनाने के लिए जो आउटकम्स पॉसिबल हैं वो हमारे फेवरेबल आउटकम है, तो हमने उनको यही लिखा, number of outcomes favourable to E upon total number of possible outcomes, और जितने आउटकम आ जाएंगे। समझ में आई बात? क्लियर हुआ कुछ मैटर? जैसे अभी अभी हमने वहां पर एक बात करी थी कि एक डाइस है, उसको हम थ्रो कर रहे हैं, ठीक है, तो डाइस को जब आप थ्रो करते हो प्यारे बच्चों, तो आपके पास क्या-क्या आउटकम्स पॉसिबल है, है ना। तो मैं यहां पर टोटल आउटकम की अगर बात करूं एक बार, टोटल आउटकम्स, ये शॉर्ट में आउटकम्स ऐसे करके लिख रहा हूं, है ना, तो क्या हो सकते थे टोटल आउटकम्स आपके पास? वन टू थ्री फोर, है ना, फाइव और सिक्स, ये टोटल आउटकम्स वन टू सिक्स हो सकते थे। लेकिन हमारे फेवरेबल आउटकम्स क्या है? फेवरेबल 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 आउटकम्स, है ना, फेवरेबल आउटकम्स की अगर मैं बात करूं तो वो था इवन नंबर। मैं उस पिछले एग्जांपल की ही बात कर रहा हूं प्यारे बच्चों, तो वो क्या था? टू कॉमा फोर कॉमा सिक्स। तो टोटल आउटकम्स कितने निकल कर आए थे? सिक्स, और फेवरेबल कितने आए थे? थ्री। तो अब इस इवेंट की प्रोबेबिलिटी हमारे पास क्या होगी? तो भैया जी बहुत ध्यान से तनिक देखिएगा, probability of an event P of E is equal to total number of favourable outcomes which is three and total number of possible outcomes which are six. जब आप इन्हें डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा वन अपॉन टू, है ना, ये थ्री ने सिक्स को टू टाइम, तो मतलब probability of getting an event is one by two. समझ में आई बात? क्लियर हो गई बात? तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो गई? वन बाई टू हो गई। जब हमने एक डाइस को थ्रो किया तो उस पर इवन नंबर ही मिले, इसके लिए क्या प्रोबेबिलिटी हो गई? वन अपॉन टू। आया आपको खेल समझ में प्रोबेबिलिटी का? प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है प्यारे बच्चों, है ना, ये एकमात्र फॉर्मूला है और ज्यादा कुछ है भी नहीं यहाँ पे, ठीक है। नीचे की जो एक बात लिखी हुई है जरा उसको थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे हम। Let E be an event, then the number of outcomes favorable to E is greater than or equal to zero and is less than or equal to total number of outcomes. It follows that probability this, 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 this. बच्चों ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट एक चीज है, मैं आपको इसको और अच्छे से एक्सप्लेन करता हूं।
ठीक है, याद रखना आपके पास जब भी कोई पॉसिबिलिटी, जब भी किसी इवेंट की प्रोबेबिलिटी की बात होती है, प्रोबेबिलिटी की बात जब भी होती है तो देखो प्रोबेबिलिटी को आप खुद सोचो क्या हो सकती है। मतलब किसी भी काम का होना या नहीं होना, ये दो ही केस होते हैं हमारे पास, या तो कोई काम होगा या नहीं होगा। हाँ, इनके बीच में जरूर हम वेरी कर सकते हैं, बीच में जैसे टेन परसेंट काम हो गया, ट्वेंटी परसेंट काम हो गया, फिफ्टी परसेंट काम हो गया, लेकिन जब तक काम कुछ हुआ ही नहीं है, जब तक काम शुरू भी नहीं हुआ या काम हो ही नहीं सकता, तब भी मिनिमम से मिनिमम क्या प्रोबेबिलिटी हो सकती है? जीरो। भाई कोई फेवरेबल आउटकम है ही नहीं, लेट्स सपोज, है ना, तो क्या होगा? जीरो ही रहेगा हमेशा। तो मतलब मैक्सिमम से मैक्सिमम या सॉरी मिनिमम से मिनिमम हम प्रोबेबिलिटी की जब बात कर रहे हैं तो हम जीरो से ही कर सकते हैं। ठीक है, चलो ये बात मैं और अच्छे से डिस्कस करने वाला हूं, इससे पहले मैं कुछ और बातें बताऊंगा, फिर ये बात एक और बार हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, probability of an event is belongs to zero to one, zero के इक्वल हो सकती है, वन के इक्वल भी हो सकती है, लेकिन होगी इन दोनों के बीच में। ठीक है, इसकी बात हम और करेंगे। थोड़ा सा यहां पर पहले कुछ चीजों को देख लेते हैं। देखो एक होता है sure event. Sure event, sure event क्या होगा? जिसमें जो प्रोबेबिलिटी ऑफ एन इवेंट है ना बच्चों, वो हमेशा वन होगा। प्रोबेबिलिटी ऑफ एन इवेंट जो होगा वो हमेशा क्या होगा? वन। देखो कुल मिलाकर के बात यह है प्यारे बच्चों के event, probability of an event जो है ना वो कभी भी जीरो से नीचे यानी कि नेगेटिव में नहीं जा सकती। कैसे जाएगी खुद सोच के देखो। किसी भी काम का होना या नहीं होना डिपेंड किस पर कर रहा है। अगर हमारे पास कुछ फेवरेबल है उसके लिए तो हम मान लो कुछ ना कुछ प्रोबेबिलिटी निकाल लेंगे, लेकिन कुछ फेवरेबल नहीं भी है तो अभी जीरो पर तो हम अभी भी हैं। कोई काम है वो करना है, हम हाथ बांधे खड़े हुए चुपचाप, तो क्या नेगेटिव में थोड़ी ना जा रहा है काम हमारा? नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, मतलब जीरो पर है। जैसे हमने एक स्टेप भी आगे बढ़ी उस काम में तो कुछ ना कुछ काम हुआ ही होगा। ठीक है, मैं जनरल वे में आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं प्यारे बच्चों। ठीक है, तो नेगेटिव में नहीं जा सकते कुल मिलाकर के। जब आप एक काम को कर लेते हो तो क्या कहते हो यार हंड्रेड परसेंट काम टन डना टन टन, है डन डना डन डन, सॉरी टन टना टन टन कह दिया मैंने। ठीक है, तो हंड्रेड परसेंट वर्क मेरा डन डना डन डन, तो हंड्रेड परसेंट का मतलब क्या? पूरा कर लिया ना, पूरा कर लिया ना। हंड्रेड परसेंट क्या ऐसा होता है क्या कि आपने काम को एक बार किया, फिर दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, एक ही काम को पांच बार करने को आप हंड्रेड हंड्रेड परसेंट काम थोड़ी कहते हो। एक काम को एक बार पूरा कर लिया बस हंड्रेड परसेंट हो गया, यानी कि वहीं पर हमारी जो प्रोबेबिलिटी रही होगी उस काम की वो वन है। ठीक है, वो वन है, मतलब वो होगा हंड्रेड परसेंट होगा ही सही वो काम। लेकिन आप कहो क्या दो सौ परसेंट बार काम कर दिया, तीन सौ परसेंट काम कर दिया, तो क्या डबल ट्रिपल थोड़ी ना करवा रहे हैं हम आपको काम, है ना? समझ रहे हो ना? मतलब मैं जो ये बातें बोल रहा हूं ना, ये बस आपको ये समझाने के लिए कि इवेंट सॉरी प्रोबेबिलिटी जो है वो नेगेटिव में नहीं जा सकती ना वन से ऊपर जा सकती है। ठीक है, क्लियर हो रही बात? चलो अब देखो श्योर इवेंट की यहां पर बात हो रही प्यारे बच्चों। श्योर इवेंट क्या है? An event which always happens, ऐसा इवेंट जो हमेशा होगा ही होगा, कंफर्म्ड है, is called sure event. For example, when we throw a die, then the event getting a number less than 7 is the sure event. सही बात है भाई, आपने एक डाइस को फेंका, ठीक है, और आप ये चाहते हैं कि हमारे पास जो आउटकम आए, जो प्रोबेब जो आउटकम वो कैसा आना चाहिए, कहां गया, लेस देन सेवन आना चाहिए, है ना। Then the getting a number less than seven, getting a number less than seven, जब आप डाइस को फेंकोगे, थ्रो करोगे, तो कंफर्म है ना उस पर वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ही आएगा, यानी कि सेवन से तो सब छोटा ही आएगा, तो वो इवेंट तो हमेशा ही होने वाला है, होगा कि नहीं होगा? तो ऐसे इवेंट जो हमेशा होने हैं उन्हें हम क्या कहेंगे, श्योर इवेंट, और उनकी प्रोबेबिलिटी भी कितनी हो जाती है, वन हो जाती है। कैसे होती है आप खुद से देख सकते हो। देखो लेस देन वन चाहिए, लेस देन सेवन चाहिए ना, तो वन टू सिक्स फेवरेबल आउटकम सारे के सारे हो जाएंगे वन टू सिक्स तक, तो फेवरेबल आउटकम भी सिक्स हो गए और टोटल आउटकम भी सिक्स हो गए, तो प्रोबेबिलिटी आ गई वन। आया ना समझ? भाई आप डाइस को फेंक रहे हो, आपको ये चाहिए कि आपको number getting less than seven है ना, number getting a number less than seven, तो सेवन सारे के सारे डाइस पे जो नंबर है वो सबसे सब सेवन से छोटे ही होते हैं, वन टू सिक्स तक सारे नंबर सेवन से लेस ही हैं, तो सारे के सारे हमारे क्या हो गए, फेवरेबल आउटकम हो गए। तो टोटल फेवरेबल आउटकम भी सिक्स और टोटल आउटकम भी सिक्स ही आते हैं, तो सिक्स बाय सिक्स वन, तो पॉसिबल प्रोबेबिलिटी क्या हो गई हमारी वन। तो ऐसी इवेंट्स जिनकी प्रोबेबिलिटी वन होती है, जो हमेशा होनी होनी है, उन्हें हम क्या कहते हैं, श्योर इवेंट। क्लियर हो गई बात? An event which always happens is called sure event. समझ में आ गई बात? तो श्योर इवेंट का आपको याद रहेगा कि श्योर इवेंट किसे कहते हैं, जो हंड्रेड परसेंट डन है कि वो तो होगा ही सही। क्लियर हो गई बात? नीचे है इम्पॉसिबल इवेंट। इम्पॉसिबल इवेंट क्या है जरा इसको भी समझ लेते हैं। An event which never happens, an event which never happens, जो कभी होगा ही नहीं, इज कॉल्ड इम्पॉसिबल इवेंट। अच्छा, ये श्योर इवेंट को ना सर्टेन इवेंट भी कहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, याद रखना। श्योर इवेंट को ही सर्टेन, निश्चित, है ना, ये भी कहते हैं, ठीक है। तो इम्पॉसिबल इवेंट की बात हो रही है बच्चों, इम्पॉसिबल जो कभी हो ही नहीं सकती, होगी ही नहीं, होगी ही नहीं। कैसे? अगर आप एक डाइस को थ्रो कर रहे हो और आपका ये कह दो in a throwing a die getting a number greater than seven, देखो यहां पर इसने एग्जांपल भी दिया है। For an example when we throw a die then the event getting a number greater than six, getting a number greater than six। अब आप एक डाइस को थ्रो कर रहे हो और आपको चाहिए ग्रेटर देन सिक्स, तो कैसे पॉसिबल है? क्या डाइस पर कभी भी छह से ज्यादा नंबर मिलेंगे क्या आपको? नहीं मिलेंगे। तो आपके फेवरेबल आउटकम क्या है वहां पे? जीरो। फेवरेबल आउटकम क्या है आपके? जीरो। टोटल आउटकम कितने हैं? सिक्स। रिजल्ट जीरो।
आया समझ में? इम्पॉसिबल, जो नहीं हो सकता, मतलब उसके लिए कोई फेवरेबल आउटकम होगा ही नहीं, फेवरेबल आउटकम नहीं है तभी प्रोबेबिलिटी क्या आ रही है उसकी, जीरो आ रही है, है ना। तो number greater than six, getting a number greater than six कैसे होगा, है ना। वन टू सिक्स तक ही पॉसिबिलिटी है हमारे पास, सिक्स के आगे नहीं जा सकते हम डाइस के केस में, है ना। तो कुल मिलाकर के यहां पर फेवरेबल आउटकम जीरो हो रहे हैं, तो जीरो बाई सिक्स, क्योंकि अपॉन में टोटल आउटकम आता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका जीरो बाई सिक्स यानी कि जीरो। तो ये श्योर इवेंट और इम्पॉसिबल इवेंट दोनों आपको समझ में आ गए होंगे। यहां पर प्रोबेबिलिटी वन था और यहां पर जो है probability of an event E is zero, ठीक है। तो ये बातें भी आपको बहुत अच्छे से याद होनी चाहिए, ठीक है। यहां कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। एलिमेंट्री इवेंट की भी बात कर लेते हैं। एलिमेंट्री इवेंट क्या है? An event which has one favourable outcome from the sample space is called an elementary event. देखो अभी अभी मैंने आपको सैंपल स्पेस के बारे में बताया था, याद करो बहुत तेज गति से। ये रहा collection of all possible outcomes, collection of all possible outcomes. तो ये क्या कह रहा है? Elementary event, an event which has one favourable outcome from the sample space, यानी कि जितने भी फेवरेबल, जितने भी टोटल आउटकम्स आ रहे हैं एक एक्सपेरिमेंट के, एक एक्सपेरिमेंट के जितने भी टोटल आउटकम्स आ रहे हैं ना, उनमें से an event which has one favourable outcome from the, हाँ कहा गया, outcome from the sample space. समझ में आ गई बात? एक फेवरेबल आउटकम आएगा, उसे हम क्या कहेंगे? एलिमेंट्री इवेंट, ठीक है। समझ में आ गई आपको बात? अच्छा यहां पर एक चीज और पढ़ो, the sum of the probabilities of all elementary events of an experiment is one. याद रखना बच्चों, हमेशा प्रोबेबिलिटीज किसी भी इवेंट में इक्वल टू वन ही होगी, ठीक है, elementary events of an experiment की। क्लियर है? ये बात याद रखनी है आपको, इसके बारे में मैं अभी और बात कर सकता हूं। अच्छा यहां पर देखना, अभी मैं वो चीज जो आपको बता रहा था, अब ये दो तरह के इवेंट्स और भी हैं, ठीक है, ये थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको। क्लियर है? Compound event and complementary event, ठीक है, कंपाउंड इवेंट और कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट की बात यहां पर हम कर रहे हैं, बहुत ध्यान से आपको समझना है। कंपाउंड इवेंट क्या होता है? An event which has more than one outcomes from the sample space is called a compound event. Compound event किसे कहेंगे बच्चों? जिस इवेंट में फेवरेबल आउटकम्स मोर देन वन हो। An event which has more than one favourable outcomes from the sample space. Sample space वही all possible outcomes from an experiment, ठीक है, उनको क्या कहेंगे? कंपाउंड इवेंट। जैसे for example when we throw die then the event getting number five is an elementary event, है ना। हम चाह रहे हैं कि रिजल्ट हमारे पास क्या है, फाइव ही आए, तो हमारा एक आउटकम हो गया ना, एक ही फेवरेबल आउटकम हुआ तो वो क्या हो जाएगा, elementary event. Whereas the event getting an even number 2 4 6 is a compound event. Clear हुई बात? तो एलिमेंट्री इवेंट और कंपाउंड इवेंट में यही फर्क है। फेवरेबल आउटकम अगर वन है, सिंगल, सिंगल फेवरेबल आउटकम है तो वो एलिमेंट्री इवेंट है, और अगर मल्टीपल है यानी कि मोर देन वन है हमारे फेवरेबल आउटकम तो वो कंपाउंड इवेंट है। ठीक है, तो यहां पर एक डाइस को अगर आपने थ्रो किया और आपने ये बोला कि भाई मुझे तो सिर्फ एक इवन नंबर चाहिए, तो इवन नंबर के लिए आपके पास फेवरेबल आउटकम तीन हो जाते हैं, तो वो कंपाउंड इवेंट हो जाएगा। आपने बोला कि मुझे तो पर्टिकुलर एक डिजिट फाइव ही चाहिए, तो फिर वो कैसा है, एलिमेंट्री, क्योंकि उसका फेवरेबल आउटकम सिंगल हो गया। ठीक है, चलिए एक होता है कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट। कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट क्या है वो भी समझ लो फटाफट से। If E is an event, the event of not E, एक तो होता है बच्चों इवेंट ई और एक होता है नॉट ई, है ना, दो इवेंट की बात होगी यहां पर। E is complementary event of E, तो ई का कॉम्प्लीमेंट्री होगा नॉट ई, याद रखना। ठीक है, आगे बताता हूं। For example, when we throw a dice, let E be the event getting a number less than और इक्वल टू टू। हमारा इवेंट हम कब मानेंगे, कब हैपन हो गया कि जब हमारे पास लेस देन और इक्वल टू टू कोई नंबर आए, तो यानी कि हमारे पास वन और टू, ये दो ही फेवरेबल आउटकम है डाइस पे, वन और टू अगर आया तो वो हमारे लिए क्या है, हमारा इवेंट ई। ठीक है, और then the event not E getting a number greater than two is complementary event. मतलब जैसे हमने डाइस को थ्रो किया, हमारा हम ये चाहते थे हमारा इवेंट सक्सेसफुल कब हो जाता, जब हम उसके ऊपर या तो वन या टू, इन दो में से कोई एक मिलता हमारे को, तो वन और टू मिला है तो वो इवेंट ई की बात कर गया। लेकिन अगर हमारे पास आउटकम वन और टू नहीं आया और टू के बाद जैसे थ्री फोर फाइव सिक्स कुछ भी आया, तो वो क्या हुआ, नॉट ई, है ना। देखो यही तो कह रहा है, then the event not E getting complement of E, ठीक है, a number greater than two is complementary event of E. तो इवेंट ई है उसका कॉम्प्लीमेंट्री है, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री को इससे डिनोट करते हैं। ठीक है, आप ऐसा समझ लो किसी भी काम का होना और नहीं होना, ऐसा भी समझ सकते हो। ठीक है, किसी का मतलब आप ऐसा समझ लो कि आपने कोई काम शुरू किया, ठीक है, जैसे आपने टॉस किया, चलो कॉइन उछाला आपने, ठीक है, टॉस किया, तो उस पर हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या रहेगी भाई, फेवरेबल आउटकम हेड या दो टोटल आउटकम है हेड और टेल, तो हेड आने की प्रोबेबिलिटी कितनी है वन, और टोटल आउटकम कितने है टू, तो आपकी प्रोबेबिलिटी क्या आ गई उस इवेंट के लिए वन बाई टू। तो वन बाई टू तो आने की है, तो नहीं आने की कितनी, वो भी तो वन बाई टू ही हुई, हाँ या ना भाई। आपने एक कॉइन लिया, उसे टॉस किया, ठीक है, तो आपको चाहिए कि यार मेरे पास तो हेड ही आना चाहिए, मेरे को हेड चाहिए, तो आप जैसे उसे उछाल रहे हो उस पर अगर टेल आ गया, उस पर टेल आ गया तो मतलब हेड नहीं आया ना। तो देखो दोनों की चीजें एक साथ जुड़ी हुई है ना, होना प्लस नहीं होना मिलाकर के क्या होगा वन, ठीक है, प्रोबेबिलिटी ऑफ होना प्लस प्रोबेबिलिटी ऑफ नहीं होना मिलाकर के कितना वन। समझ रहे हो बात, बचा हुआ जो काम रहता है इस तरह से इस चीज को समझने की कोशिश करो थोड़ा थोड़ा, ठीक है। तो E is denoted by ये ई के ऊपर इस तरह से हम बार लगा देते हैं, ठीक है, एलिमेंट्री इवेंट को ये बताएगा। तो let E be an event then we have, अब ये बात तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि प्रोबेबिलिटी ऑफ एन इवेंट जो है वो greater than equal to zero but less than equal to one होती है, हमेशा जीरो से वन के बीच में मंडराएगी प्रोबेबिलिटी, ठीक है। यहां पर देखो तो किसी भी काम का आ, ये ये वाली चीज एक बार देखना, probability of an event plus complementary event, समझ में आ रही हो बात? किसी भी काम के होने का होने की प्रोबेबिलिटी और इसे कह सकते हो लिया तो नहीं होने की प्रोबेबिलिटी, एक साथ जोड़कर दोनों को देखोगे तो वो वन ही आएगी, समझ रहे हो? जैसे आप ऐसे समझना, एक काम आपको दिया गया है कि यार ये काम आप करो, आप कहोगे कि सर मेरा टेन परसेंट काम तो पूरा हुआ, तो नाइन्टी परसेंट नहीं हुआ अभी भी, तो वो टेन प्लस नाइन्टी दोनों मिलाकर के सम अभी भी हंड्रेड हो रहा है। जैसे ये मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूँ प्यारे बच्चों, ठीक है। जैसे मैंने बोला कि यार थोड़ा सा करो काम और, तो आपने कहा सर मेरा फोर्टी परसेंट काम कंप्लीट है मगर सिक्सटी परसेंट अभी भी नहीं है, क्लियर हो रहा है बात? तो सम ओवरऑल अभी भी कितना हो रहा है, हंड्रेड परसेंट। मैंने बोला और दम लगा के करो, आप कहोगे सर मेरा सेवेंटी फाइव परसेंट काम डन है पर अभी भी ट्वेंटी फाइव परसेंट नहीं हुआ, समझ रहे हो ना? इस तरह से इसको समझ सकते हो आप। क्लियर है सारी बातें? तो मेरे ख्याल से आपको अभी तक हमने जो कुछ भी पढ़ा है, sure event, impossible event, elementary event, compound event, है ना, एलिमेंट्री, ये सब चीजें आपको पता लग गई होंगी मेरे ख्याल से, है ना। सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज हमारे को याद रखनी प्यारे बच्चों, वो एक तो ये फॉर्मूला है ना, प्रोबेबिलिटी ऑफ एन इवेंट का, कि number of outcomes favourable to E upon total number of possible outcomes. ये चीज अगर आप याद रख लोगे तो फिर आपके लिए सारी चीजें बहुत इजीली हो जाएंगी, ठीक है। चलो तो अब हम आगे बढ़ते हैं चैप्टर में और फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और सॉल्व करके देखते हैं क्वेश्चंस को, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, two unbiased coin are tossed simultaneously, find the probability of getting, probability of getting. तो देखो हमारे को किस किस की प्रोबेबिलिटी बोली इसने। अब देखो two unbiased coin are tossed, देखो दो अनबायस्ड कॉइन को एक साथ हमने टॉस किया है, उछाला है। तो सबसे पहले तो इसने कुछ बोला है कि भाई इसकी प्रोबेबिलिटी, इसकी प्रोबेबिलिटी, लेकिन सबसे पहले कोई सी भी इवेंट की प्रोबेबिलिटी निकालने से पहले हम उसके टोटल आउटकम्स के बारे में बात कर लेंगे। तो इस इवेंट के केस में आप बताओ मुझे टोटल आउटकम क्या हो सकते हैं। जब आप दो डाइस को एक साथ टॉस कर रहे हो तो देखो टोटल आउटकम की अगर मैं बात करूं, इस इवेंट के टोटल आउटकम्स की मैं बात कर रहा हूं प्यारे बच्चों, तो देखो क्या होगा, खुद सोचो। जब आपने दो कॉइन लिए तो मान लो फर्स्ट कॉइन पर तो हेड आया, फर्स्ट कॉइन पर हेड आया और दूसरे पे भी क्या ही आ गया, हेड आ गया, दूसरे पे भी क्या आ गया, हेड ही आ गया, चलो ठीक है। फिर आपने फर्स्ट कॉइन को उछाला, फर्स्ट कॉइन पर अभी भी क्या ही आ रहा है, हेड ही आ रहा है, और दूसरे कॉइन पर क्या आ सकता है, टेल आ सकता है। तो ये दो, एक केस ये हो गया, ठीक है। अब फिर से दोबारा से, अब फर्स्ट पर अभी तक देखो फर्स्ट कॉइन पर अभी दोनों बार में हेड हेड लिया हमने, अब हम टेल मान के चलते हैं। फर्स्ट के ऊपर मान लो टेल आया, ठीक है, फर्स्ट कॉइन हमने जब किया तो फर्स्ट पर तो टेल आ रहा है और दूसरे पर क्या आ रहा है, लेट्स सपोज हेड आ रहा है।
और या फिर एक केस हो सकता है कि फर्स्ट पे भी टेल आया, सेकंड पे भी टेल आ जाए, तो दोनों पर टीटी आ सकता है। तो ये देखो हमारे फेवरेबल आउटकम केवल ये फोर पॉसिबल है, वन टू थ्री फोर, ये चार ही टोटल आउटकम हो सकते हैं बच्चों हमारे पास, है ना। दोनों कॉइन्स को हम एक साथ टॉस कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या क्या केस पॉसिबल हुए भाई? फर्स्ट को जब भी आप ऐसे टोटल आउटकम्स निकालते हो ना बच्चों, तो ये सबसे अच्छा तरीका होता है किसी एक को फिक्स कर लो, किसी एक को फिक्स कर लो। जैसे हमने फर्स्ट कॉइन को तो फिक्स कर लिया पहले कि भाई हेड हेड, और दूसरे के साथ उसकी कंडीशंस बनाते चलो कितनी कंडीशंस बन सकती हैं। तो देखो पहला मैंने हेड माना और दूसरे को हेड मान लिया, फिर मैंने पहले को हेड माना, दूसरे को टेल मान लिया। अब इसके अलावा और कुछ हो नहीं सकता, अब मुझे फर्स्ट को चेंज कर देना चाहिए। अब मैंने टेल मान लिया फर्स्ट वाले को, तो टेल के साथ हेड आ जाएगा एक बार, और एक बार टेल के साथ टेल आ जाएगा। तो ये हेड टेल हेड टेल, ये चार पॉसिबल कंडीशंस है हमारे पास जो हम हमारे टोटल आउटकम्स के लिए ले सकते हैं। अब हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वन हेड, तो वन हेड के लिए हम निकालते हैं प्रोबेबिलिटी, है ना। तो देखो हम लिखेंगे, या तो आप पूरा ऐसे लिखो probability of getting of getting one head, probability of getting one head. तो देखो एक हेड चाहिए आपको, एक हेड चाहिए। तो जरा ये जो चार आउटकम आपको यहाँ दिख रहे हैं, इनमें से वन हेड किस किस में आ सकता है? देखो इसमें तो दो हेड आ रहे हैं, ये पॉसिबल नहीं है। इसमें दोनों में टेल आ रहे हैं तो ये भी पॉसिबल नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक हेड दिख रहा है, यहाँ भी एक हेड हेड दिख रहा है आपको। तो आपके फेवरेबल जो आउटकम है इस पर्टिकुलर इवेंट के लिए, तो फेवरेबल आउटकम आपके कितने हो जाएंगे? टू। फेवरेबल आउटकम कितने हो गए आपको for of getting one head? One head के लिए आपके पास दो फेवरेबल आउटकम हो गए, और टोटल आउटकम कितने आपके पास? फोर। यानी कि आपके पास इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी आ जाएगी? वन अपॉन टू। ठीक है, तो आपके पास probability of getting one head क्या आ जाएगी? वो आ जाएगी आपके पास वन बाई टू। क्लियर हो गई मेरी बात, समझ में आ गया आपको? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? वन टेल, वन टेल। अब टेल की बात कर रहा है तो उसमें भी सेम ही केस लगने वाला है ना बच्चों, ठीक है। अब शॉर्ट में लिख देते हैं प्रोबेबिलिटी को इस तरह से भी लिखा जा सकता है ई वन कह के, ठीक है। ये ई वन यहाँ था तो यहाँ ई टू मान सकते हो, कुछ भी अलग अलग आप नंबर ले सकते हो, ए वन ए टू भी ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो जैसे मैं यहाँ पर ये कह दूं वन टेल, अब मुझे वन टेल चाहिए, तो टेल के केस में भी देखो वन और टू फेवरेबल आउटकम कितने हैं वन टेल के लिए, तो अभी भी टू ही है, तो वही टू अपॉन फोर होगा, तो रिजल्ट फिर से वही आ जाएगा वन अपॉन टू, ठीक है। अभी भी रिजल्ट क्या ही आएगा, वन अपॉन टू। क्लियर हो गई बात? तो वन टेल भी आ गया वन अपॉन टू। अच्छा नेक्स्ट है टू हेड्स, टू हेड्स, दो हेड चाहिए हमारे को। देखो जरा यहाँ पर टू हेड किस किस में आ रहे हैं, केवल एक जगह पर है यहाँ पर, बाकी यहाँ भी नहीं, यहाँ भी नहीं, यहाँ भी नहीं, तो टू हेड, समझ में आई बात? तो टू हेड्स अगर हमें चाहिए तो हमारे लिए इस इवेंट के लिए फेवरेबल आउटकम क्या है, सिर्फ वन, और टोटल आउटकम one two three four, four है, तो यानी कि टू हेड्स के लिए क्या हो जाएगा हमारे पास प्रोबेबिलिटी, ये थर्ड वाला है, ठीक है, तो उसके लिए हमारे पास प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगा, हमारे पास हो जाएगा वन अपॉन फोर, है ना, क्योंकि फेवरेबल आउटकम हमारे पास कितने हैं, सिर्फ वन है। तो इसके लिए टू हेड्स के लिए प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगा, वन अपॉन फोर, क्योंकि फेवरेबल आउटकम सिर्फ वन है और टोटल आउटकम तो हमेशा फोर ही रहने वाले हैं इस पर्टिकुलर इवेंट में। चलो ये भी समझ में आ गया। अब कह रहा है at least one head, at least कम से कम एक हेड तो होना ही चाहिए, एटलीस्ट है ना, कम से कम एक हेड तो होना चाहिए। तो देखो यहां पर तो दो हेड है, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है ना, मेरे को तो एक ही चाहिए, दो आ रहे हैं तो लेना ही पड़ेगा। यहां पर एक तो है, यहां पर भी एक तो है, मतलब ये तीन तो मैं ले सकता हूं, लेकिन यहां पर एक भी नहीं है और हमारे पास यार एटलीस्ट वन तो हो, कम से कम एक तो हो, तो वो इन तीनों में ही है बस। तो हमारे फेवरेबल आउटकम कितने बन जाते हैं यहाँ पर, थ्री। तो फोर्थ नंबर वाला जो हमारा क्वेश्चन है उस केस में अगर मैं बात करूं प्रोबेबिलिटी के लिए तो वो कितना हो जाएगा, थ्री अपॉन फोर, ठीक है, थ्री अपॉन फोर हो जाएगा। समझ में आ गया होगा आपको मेरे ख्याल से, है ना। वो कितना हो जाएगा एटलीस्ट वन हेड के लिए थ्री अपॉन फोर। अच्छा, at most one head, at most, और एक है नो हेड, ये दो केस। अब जैसे एटलीस्ट का आपने निकाल लिया, अब कह रहा है एट मोस्ट वन हेड, इसका क्या मतलब हुआ, ज्यादा से ज्यादा एक हेड हो सकता है, है ना, एट मोस्ट वन हेड, ज्यादा से ज्यादा एक हो सकता है, या तो एक हो सकता है या फिर कुछ हो ही ना तो और ही बढ़िया, समझ रहे हो। इससे थोड़ा उल्टा चलेगा, थोड़ा क्या पूरा उल्टा चलेगा। जैसे ये क्या कहता है, एटलीस्ट वन हेड, कम से कम एक तो हो, ज्यादा कितने भी हो सकते हैं। वो क्या कर रहा है, एट मोस्ट वन हेड, ज्यादा से ज्यादा एक हो सकता है, भले ना हो तो भी बढ़िया। समझो बात को, फर्क है दोनों बातों में। तो एट मोस्ट वन हेड, तो देखो यहां पर एक भी हेड नहीं है, बहुत अच्छा। यहां पर एक है, चलो ले लेंगे, एक है चलो ले लेंगे, दो है नहीं लेंगे। समझ में आई क्या बात? तो यहां पर भी फेवरेबल आउटकम कितने हो जाते हैं आपके पास, थ्री। तो फिफ्थ क्वेश्चन में भी आंसर क्या ही जाएगा, थ्री बाय फोर। समझ में आई बात? और last question, sorry last question क्या कह रहा है, नो हेड, नो हेड। सोचो इसमें से कोई एक कंडीशन जो आपको दिख रही है नो हेड वाली, तो कौन सी है वो, ये रही ना। यहां पर भी हेड है, यहां भी हेड है, यहां भी हेड है, यहां पर दोनों ही क्या है, टेल टेल, कोई हेड नहीं होना चाहिए। तो इसका हो जाएगा इवेंट नंबर, क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्स है वो, इस क्वेश्चन का, उसकी प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट क्या हो जाएगी, वन अपॉन फोर, है ना, क्योंकि उसने बोला है नो टेल, कोई पूछ नहीं चाहिए है। चलो चलो समझ रहे हो, तो नो हेड यानी कि हेड होना ही नहीं चाहिए, ठीक है। तो टेल तो हो सकते हैं ना, नो हेड में दोनों ही हेड नहीं है, दोनों के दोनों टेल है, तो पॉसिबल है, ठीक है। तो इस तरह से होते हैं भैया प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चंस। आया समझ में ये आ गया होगा, आसानी है, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं आगे। और dice thrown once, find the probability of getting. अब एक डाइस को थ्रो कर रहे हैं तो भैया पहले तो टोटल आउटकम्स की बात कर लो एक बार फिर से।
टोटल आउटकम्स। देखो टोटल आउटकम्स क्या होंगे, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, ठीक है। टोटल आउटकम्स वन टू सिक्स तक ही हो सकते हैं, तो नंबर ऑफ टोटल आउटकम्स भी सिक्स ही होंगे, ठीक है। अब कह रहा है अब प्राइम नंबर, सबसे पहले आपको बताना है कि प्राइम नंबर की प्रोबेबिलिटी क्या होने वाली है, ठीक है। तो देखो प्राइम नंबर की प्रोबेबिलिटी, क्वेश्चन नंबर वन की बात कर रहा हूं, तो इस इवेंट के लिए प्रोबेबिलिटी देखो, तो इसके फेवरेबल आउटकम देख लो ना यार, आपको पता है ना प्राइम नंबर क्या होते हैं। तो देखो टू है, थ्री है और फाइव है, वन प्राइम होता नहीं है, फोर और सिक्स कॉम्पोजिट है, तो यानी कि हमारे पास फेवरेबल आउटकम कितने हो गए, थ्री। तो प्राइम नंबर की प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी, थ्री अपॉन टोटल कितना है सिक्स, यानी कि वन अपॉन टू, है ना। वन टू थ्री फोर सिक्स, तो टोटल आउटकम सिक्स हो गए और फेवरेबल आउटकम थ्री हो गए, तो वन बाई टू। अच्छा सेकंड क्वेश्चन क्या है, ठीक है, पूरा पूरा नहीं लिख रहे हम, बस मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं आंसर्स को, ठीक है। A number lying between two and six, two और सिक्स के बीच में ही होने चाहिए नंबर, ना उससे ज्यादा ना उससे कम। तो देखो टू और सिक्स के बीच में वन टू और ये थ्री, टू और सिक्स के बीच में क्या होता है थ्री फोर फाइव, तो मतलब फेवरेबल आउटकम कितने हो गए इस कंडीशन के लिए, थ्री। तो यहां पर फिर से क्या आ जाएगा थ्री अपॉन सिक्स, यानी कि वन अपॉन टू, ठीक है। नेक्स्ट क्या कह रहा है, an odd number, an odd number, odd number क्या होता है, देखो वन थ्री और ये फाइव, तीनों के तीनों कैसे हैं, ऑड नंबर्स, तो बस ऑड नंबर है तो ये भी थ्री, तो इसके लिए भी प्रोबेबिलिटी क्या ही होगी प्यारे बच्चों, थ्री अपॉन सिक्स, यानी कि वन बाय टू। तो देखो तीनों के तीनों क्वेश्चन आपके बहुत तेज गति से सॉल्व हो गए, ठीक है। आगे आपको ये भी समझ में मेरे ख्याल से तो आ गया होगा, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें, ठीक है। चलो ये क्वेश्चन करते हैं अब। A pair of dice is thrown simultaneously, find the probability of getting a double eight वगैरह वगैरह। अब देखो यार यहाँ पर केस थोड़ा बड़ा हो जाएगा। Pair of dice is thrown simultaneously, find the probability. एक पेयर ऑफ डाइस, अब डाइस में आपको पता है छह आउटकम आते हैं अगर एक डाइस होता है तो। अब यहाँ पर छह छह तो six into six total thirty six outcome जाएंगे, ठीक है। और आपको ये सारी चीजें अगर पता लगानी है तो आपको वो बनाना ही पड़ेगा। तो भैया हम पहले यहाँ पर टोटल आउटकम्स ही बना लेते हैं, टाइम लगेगा थोड़ा सा पर बनाना तो पड़ेगा, ठीक है। जब भी आप टोटल आउटकम्स बनाने चलो ना तो याद रखना पहले को हमेशा फिक्स करके रखो। जैसे देखो अब मैं बनाना शुरू कर रहा हूं प्यारे बच्चों, पहले पर आ गया वन, दूसरे पे भी आ गया वन, फिर पहले पे आ गया वन और सेकंड पर आ गया टू, फिर वन और थ्री आ सकता है। देखो पहले को मैंने फिक्स किया हुआ है और सारे जो चेंजेस आएंगे वो सेकंड पर ही आएंगे, ठीक है। फिर यहाँ पर वन के साथ फाइव आ सकता है और यहाँ पर वन के साथ सिक्स आ सकता है। देखो ये कंडीशन हो सकती है, फर्स्ट डाई पर फिक्स कर दिया मैंने कि वन आएगा, बाकी सेकंड पर बदल बदल करके आ सकते हैं, तो आप ना कंफ्यूज नहीं होगे कभी भी। अच्छा अब सेकंड केस क्या करें, अब फर्स्ट डाई पर आ गया लेट्स सपोज टू, लेकिन फर्स्ट पर क्या है, सेकंड पर क्या है वन, फर्स्ट पर टू, सेकंड पर भी टू, फर्स्ट पर तो टू, सेकंड पर थ्री, फर्स्ट पर टू, फोर्थ पे सेकंड पे फोर्थ, ठीक है। और क्या क्या हो सकते हैं, टू तो इस पर फाइव आ जाए, इस पे टू तो इस पे सिक्स आ जाए। ये देखो ये भी सारे आउटकम पॉसिबल है। और देखो बच्चों, देखो जैसे इस पर फिक्स हुआ थ्री, इस पर वन आ जाए, थ्री के साथ यहाँ टू आ जाए, थ्री के साथ फोर आ सकता है, है ना, थ्री के साथ, थ्री के साथ बच्चों थ्री लिखना हम भूल गए हैं, पहले थ्री लिखते हैं फिर फोर लिखेंगे, है ना। देखते जाइएगा, यहाँ थ्री के साथ थ्री आ जाए, यहाँ थ्री के साथ फोर आ जाए, यहाँ थ्री के साथ फाइव और यहाँ थ्री के साथ सिक्स। ठीक है, अब आप समझ रहे होंगे कि टोटल जो आउटकम्स बनाने हमें वो कैसे बनाने हैं। ठीक है, और आगे बढ़ते हैं फटाफट से, देखते जाइएगा। Four comma one, four comma two, four comma three, four comma four, four comma five और फोर कोमा सिक्स। ठीक है, one two three four five six, चलो फोर तक भी पहुंच गए। अब फाइव का भी बनाना है अभी हमें, तो देखो five comma one, five comma two, five comma three, है ना, five comma four, five comma five और फाइव कोमा सिक्स। देखो फाइव तक भी पहुंच गए। अब लास्ट सिक्स वाला भी बना लेते हैं तो हमारे सारे आउटकम्स बन जाएंगे। देखो six comma one, six comma two, six comma three, six comma four, six comma five और ये हो गए सिक्स कोमा सिक्स। ये लो बच्चों, ये तो हमारे हो गए सारे के सारे फेवर, टोटल आउटकम्स, फेवरेबल नहीं है ये हमारे पास। आप काउंट करोगे देखो one two three four five six, one two three four five six, तो six into six total thirty six outcome हो गए हमारे पास। टोटल आउटकम कितने हो गए, थर्टी सिक्स। क्लियर है? चलो अब इस क्वेश्चन को हम सोल्व करते हैं। तो हमारे पास पहला क्वेश्चन क्या है, अ डबलेट। तो इसमें बोल रहा है कि डबलेट कितने आएंगे। डबलेट का मतलब ये होता है कि दोनों डाइस पर सेम नंबर आ जाए। ठीक है, तो देखो दोनों डाइस पर सेम नंबर कहां कहां आ रहा है। एक तो ये आ रहा वन वन, एक आ रहा है टू टू, एक थ्री थ्री, एक फोर फोर, एक फाइव फाइव और एक सिक्स सिक्स। तो टोटल फेवरेबल आउटकम कितने हो गए इस कंडीशन के लिए, सिक्स, है ना, सिक्स डबलेट्स पॉसिबल है। तो हमारे इस वाले क्वेश्चन के लिए आंसर क्या जाएगा, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर जाएगा प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट। वो मैं यहाँ मेंशन नहीं कर रहा हूँ कौन सा इवेंट है, समझ जाओगे आप। तो फेवरेबल आउटकम कितने हैं उसके लिए, सिक्स। टोटल आउटकम कितने थे, थर्टी सिक्स। तो आपका आंसर क्या जाएगा, वन अपॉन सिक्स। देखो इस तरह से भी क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ेगा आपको। ठीक है, तो यहां से आपको डबलेट के लिए फेवरेबल आउटकम कितने, तो मैं यहां पर इसके सामने लिख देता हूं उसके फेवरेबल आउटकम। फेवरेबल आउटकम कितने आए इसमें, सिक्स। ठीक है, ये देखो मैंने राइट मार्क किया हुआ है सब जगह। Okay, sum of the numbers on two dice is always seven. अब क्या बोल रहा है देखो, sum of the numbers on two dice is always seven. अब हमें ऐसे नंबर्स निकालने हैं डाइस के ऊपर जिनका सम हमेशा सेवन बनना चाहिए, ठीक है। तो देखो यहाँ पर वन और सिक्स सेवन, इसको स्टार बना देता हूँ, ठीक है। ये रहा सेवन सम। एक यहाँ इस वाली लाइन में देखोगे तो आप सम करना करके देखना पड़ेगा, ये टू और फाइव का सम सेवन होता है, बाकी किसी का भी नहीं होता। यहाँ पर थ्री और फोर का सम कितना होता है सेवन, यहाँ पर फोर और थ्री का सम कितना होता है सेवन, यहाँ पर फाइव और टू का सम कितना होता है सेवन, और यहाँ पर सिक्स और वन का सम कितना होता है सेवन। तो देखो इसके लिए भी हमारे पास वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स कितने आउटकम्स आए टोटल सिक्स आउटकम्स। तो सेकंड केस के लिए भी हमारे पास आउटकम्स कितने प्यारे बच्चों सिक्स, ठीक है। इसके लिए भी हमारे पास सिक्स आउटकम हो गए, तो six upon thirty six which is one upon six, ठीक है। अब थर्ड की बात भी करेंगे। देखो थर्ड क्या कह रहा है, an event an even number sorry an even number on the first die and a multiple of three on the other. देखो फर्स्ट डाइस पर तो एक इवन नंबर होना चाहिए और कहां गया and multiple of three on the other. अब देखो यार मल्टीपल ऑफ थ्री का मतलब हो गया या तो खुद थ्री मल्टीपल हो सकता है या फिर सिक्स होता है थ्री का मल्टीपल। मतलब पीछे वाले जो डाइस का नंबर हो वो तो थ्री या सिक्स में से कोई एक होना चाहिए और आगे का इवन नंबर होना चाहिए। इवन नंबर का मतलब टू फोर और सिक्स कुछ भी हो सकता है, मतलब आगे का तो इन तीनों में से कुछ भी हो सकता है, पीछे का ये दो में से एक होना चाहिए, ठीक है। तो चलो देखते जाएं। फर्स्ट में देखो one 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 आ रहा है, तो वन तो इवन होता ही नहीं है, तो वन को तो छोड़ दो। सेकंड में आओ, सेकंड में टू इवन होता है, तो देखो टू कोमा थ्री ये इवन नंबर भी है और एक थ्री का मल्टीपल भी है, तो ये एक केस हो जाएगा। अच्छा इसको भी मैं कुछ अलग से मार्क कर देता हूं ताकि आपको पता लगे, ठीक है। ऐसे बॉक्स बना देता हूं, बॉक्स, ठीक है। तो ये टू कोमा थ्री एक हो गया। ऐसे ये देखो टू कोमा सिक्स, टू एक इवन नंबर है और सिक्स जो है वो थ्री का मल्टीपल होता है, तो एक ये भी हो गया मेरे पास, तो ये लो दो फेवरेबल आउटकम हो गए। अब थ्री को तो ले ही नहीं सकते, क्यों? क्योंकि फर्स्ट डाइस वाला जो नंबर है वो एक इवन नंबर होना चाहिए और वो इवन नंबर नहीं है, तो फोर में आओ अब सीधा। तो देखो यहां से फोर पे आए, फोर पे आए, ये फोर और थ्री, फोर और थ्री देखो अब आप, फोर जो है इवन नंबर भी और थ्री जो मल्टीपल भी है, तो मतलब ये काउंट हो जाएगा, ये भी काउंट होगा, तो एक काउंट ये हो गया, तो ये और एक या फोर और सिक्स, तो ये भी काउंट होगा, क्यों? इवन नंबर फोर और सिक्स जो है वो मल्टीपल है किसका, थ्री का। फाइव की तो बात नहीं करेंगे, फाइव ऑड नंबर है और फर्स्ट पे हमें इवन ही चाहिए। यहाँ पर सिक्स कोमा थ्री की बात करो, सिक्स इवन नंबर और थ्री मल्टीपल ऑफ थ्री। यहाँ पर सिक्स कोमा सिक्स की बात करो, सिक्स इवन और सिक्स मल्टीपल, तो टोटल आउटकम देखो बॉक्स वाले वन टू थ्री फोर और फाइव और सिक्स, तो इसके भी आउटकम कितने आ गए आपके पास, टोटल सिक्स आउटकम आ गए, यानी कि इसके लिए भी आपका इवेंट क्या हो गया, वन बाई सिक्स ही हो जाएगा।
वो भी कितना हो गया, वन अपॉन सिक्स। आया समझ में ये भी खेल आपको कैसे खेला गया ये खेल पूरा क्लियर हुई बात? इतने सारे आपने आउटकम्स भी बनाए और उनका नतीजा यही निकला है, ठीक है। चलो यहां पर a card is drawn at random from a well shuffled deck of 52 cards. Find the probability that the card drawn is a red card. देखो टोटल जो 52 कार्ड्स होते हैं, टोटल कार्ड कितने होते हैं 52, उनमें से रेड कितने होते हैं 26 और ब्लैक कितने होते हैं वो भी 26 ही होते हैं। इसने क्या बोला, अ रेड कार्ड, रेड कार्ड की बात हो रही ना, तो सीधा सीधा सा रेड कार्ड तो क्या चला जाएगा भाई, रेड कार्ड कितने होते हैं 26, तो इसके लिए अगर मैं प्रोबेबिलिटी बनाता हूं तो क्या होगी, रेड कार्ड टोटल कितने हैं 26 और टोटल कार्ड कितने होते हैं 52, यानी कि वन अपॉन टू। इसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी वन अपॉन टू, ठीक है। दूसरा है अ नॉन ऐश, ठीक है। तो सेकंड क्वेश्चन है, देखो ऐश आपको पता है ना, जितने भी नंबर्स होते हैं ऐश से लेकर के किंग तक के, उन सबके इंडिविजुअल फोर फोर कार्ड होते हैं हमारे पास। तो नॉन ऐश तो फोर, मतलब ऐश तो फोर होते हैं, तो टोटल नॉन ऐश चाहिए ना, तो 52 में से फोर हटा दो, बाकी कुछ भी आ जाए तो वो कितने होंगे 48। तो इसके लिए हमारा आंसर क्या चला जाएगा 48 अपॉन 52। अब इसको आप फोर से डिवाइड करो अगर, तो ये कितनी बार होगा, देखो वन बार, ये टू बार और ये थर्टीन बार, तो ट्वेल्व अपॉन थर्टीन इसका आंसर आ जाएगा। अ किंग और अ जैक, अब देखो किंग भी फोर होते हैं और जैक भी फोर होते हैं, तो टोटल फेवरेबल आउटकम्स इनके लिए कितने हैं हमारे पास एट, है ना। तो मतलब हमारे पास इसके लिए प्रोबेबिलिटी क्या निकलेगी बच्चों, हमारे पास इस प्रोबे इसके लिए निकलेगी प्रोबेबिलिटी, भाई किंग और जैक की बात कर रहा है तो eight upon fifty two, eight upon fifty two, तो टू से कटेगा ये टू टाइम और ये कटता है थर्टीन, तो ये हो जाएगा टू अपॉन थर्टीन। किंग और जैक टोटल फोर फोर कार्ड दोनों के होते हैं तो टोटल एट हो जाएंगे। अच्छा अब ये कह रहा है neither a king nor a queen, neither a king nor a queen, तो खुद से फिर समझ लो, देखो किंग कितने होते हैं, क्वीन कितनी होती है, किंग भी फोर होते हैं, क्वीन भी फोर होती है, टोटल एट हो गए ना, टोटल कितने हो गए एट। तो ये एट के अलावा और बाकी कुछ भी आ जाए तो आप क्या करोगे, 52 में से एट को सब्ट्रैक्ट कर दो, है ना। तो ये फोर्थ केस में यही बना देता हूं भाई, फेवरेबल आउटकम जो है 52 माइनस एट और अपॉन में क्या 52 ही आएगा। ये समझे नहीं समझे आप बात, neither a king nor a queen, ना तो किंग होना चाहिए ना ही क्वीन, तो दोनों को मिला के आठ ऐसे आउटकम है जो हो सकते हैं और हमें वही हटाने, तो वो एट जो आउटकम है टोटल 52 में से सब्ट्रैक्ट कर दो, तो जैसे आप इसे सब्ट्रैक्ट कर दोगे ये कितना आ जाएगा फोर्टी फोर, और अपॉन 52, तो वही ये हो जाएगा 1 1 और ये हो जाएगा 13, तो 11 बाई 13 आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गई बात? Neither a king nor a queen, तो दोनों के दोनों मिलाकर के 8 होते हैं और हमने 8 को 52 में से सब्ट्रैक्ट कर दिया 44, 44 में से 8, अ, मतलब 8, अ, हमने फेवरेबल आउटकम्स को हटा दिया, तो कितने रह गया, तो 11 अपॉन 52। क्लियर हो गई बात? सॉल्व हो गया ये क्वेश्चन, आपको समझ में भी आ गया होगा। ठीक है, चलो एक और क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद। एक क्वेश्चन क्या कह रहा है, the bag contains 5 red ball and some blue balls. If the probability of drawing a blue ball is double that of red, determine the number of blue balls in the bag. देखो कह रहा है पहले तो कि 5 तो रेड बॉल्स हैं एंड सम ब्लू बॉल्स हैं, तो लेट्स ब्लू बॉल्स एक्स, है ना, लेट ब्लू बॉल्स कितने हमारे पास एक्स, तो टोटल बॉल्स कितने हो गए, तो total balls red plus blue मिलाकर के कितने हो जाएंगे बच्चों, 5 प्लस एक्स, यानी कि टोटल आउटकम 5 प्लस एक्स हो गया हमारे पास अब। ठीक है, अब मैं प्रोबेबिलिटी ऑफ रेड निकालता हूं, प्रोबेबिलिटी ऑफ रेड है ना, तो प्रोबेबिलिटी शॉर्ट में लिख रहा हूं ऑफ गेटिंग रेड बॉल। तो रेड बॉल की प्रोबेबिलिटी क्या है, टोटल 5 है तो फेवरेबल आउटकम भी 5 होंगे और अपॉन टोटल आउटकम वो कितने हैं, 5 प्लस एक्स। अच्छा, ऐसा ही मैं ब्लू के लिए भी प्रोबेबिलिटी निकालता हूं, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग ब्लू वो कितने हो जाएगी, तो एक्स, हमने एक्स ही तो माना है और नीचे वही 5 प्लस एक्स। देखो यहां तक कोई दिक्कत है क्या, बहुत बेसिक सी बातें हैं यहां तक। तो टोटल एक्स मान लिया, टोटल आउटकम या टोटल जो बॉल्स है वो 5 प्लस एक्स हो गई और वही टोटल आउटकम होंगे। अब रेड की प्रोबेबिलिटी हो गई 5 अपॉन 5 प्लस एक्स और ब्लू की हो गई एक्स अपॉन 5 प्लस एक्स। यहां से अब एक कंडीशन दे रखी है उसने, अब blue ball is double, blue ball की जो probability is double that of red. समझे बात को, बहुत ध्यान से समझने की जरूरत है। <clears throat> जो ब्लू वाली है ना वो रेड की क्या है, डबल, यानी कि ब्लू वाली क्या है, x अपॉन 5 प्लस एक्स। ये डबल है किसकी, ये इसकी <clears throat> इसकी डबल है, रेड वाली की डबल है। ठीक है, तो यहां से जब आप सॉल्व करने जाओगे तो देखो ये अपॉन और ये अपॉन दोनों कैंसिल, यानी कि सीधा सीधा x is equal to five to जा टेन निकल के आ गया, यानी कि आपके पास ब्लू बॉल कितनी है, 10। आया समझ में क्या किया मैंने, बस उसने जो बोला था वही किया, अलग कुछ भी नहीं किया प्यारे बच्चों, है ना भाई। रेड और ब्लू था तो रेड 5 गिवन थी, ब्लू की मैंने एक्स मान ली और बस सीधा सीधा प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला यूज किया है और क्वेश्चन बहुत आराम से सॉल्व हो गया। चलो एक क्वेश्चन और दे रहा है, a box contains 5 red, 4 green and 7 white ball. A ball is drawn at random from the box, find the probability that the ball drawn is this this. तो देखो रेड, ग्रीन और 7 है, तो टोटल बॉल्स, तो टोटल आउटकम्स, तो, तो टोटल आउटकम्स लिख लो पहले। तो टोटल आउटकम्स कितने हो जाएंगे भैया जी, 4, 5 प्लस 4 9 प्लस 7 यानी कि 16 हो गए, है ना। टोटल आउटकम्स कितने हो गए, 16। अब क्या पूछा, अब व्हाइट, व्हाइट की प्रोबेबिलिटी, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग व्हाइट है ना, तो मैं शॉर्ट में प्रोबेबिलिटी ऑफ ये ऐसे लिख के फेवरेबल आउटकम देखो इसके लिए, व्हाइट के लिए कितना है 7, तो 7 अपॉन 16 और 7 प्राइम नंबर है, कैंसिल होगा नहीं, ठीक है। ये हो गया आपका व्हाइट के लिए probability. Second, neither a red nor a white, वो कह रहा है कि ना तो रेड हो और ना व्हाइट हो, तो फिर क्या बचा, केवल ग्रीन ही तो बचा। सोचकर देखो एक बार, वो कह रहा है कि नाइदर रेड नॉर व्हाइट, ना तो रेड होना चाहिए ना व्हाइट होना चाहिए, तो फिर क्या ही केस बचा, ग्रीन ही तो बचा, यानी कि क्या बचेगा फिर, ग्रीन वाला केस विच इज 4, तो ये हो जाएगा 4 अपॉन 16 यानी कि 1 अपॉन 4। ये हो गई इसकी प्रोबेबिलिटी। देखो आप आ गया समझ, क्लियर है बात? चलिए तो बहुत बढ़िया। तो प्यारे बच्चों मैं उम्मीद करूंगा आपको आज का प्रोबेबिलिटी चैप्टर भी बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। Keep watching Motion Foundation channel, like करो, सब्सक्राइब करो और कमेंट भी कर सकते हो। थैंक यू बच्चों।